nitish kumar भले ही एनडीए की तरफ रास्ता आज बना रहे हों, भले ही एक दो दिन में वो BJP के साथ आ जाएं, लेकिन इसकी भविष्यवाणी लगातार JDU के एक नेता करते रहे, JDU के सांसद Sunil Kumar पिंटू। पिंटू जी, आपने लगातार कहा कि nitish kumar और नरेंद्र मोदी ही साथ होने चाहिए और अब nitish kumar उसी रास्ते पे हैं।
देखिए, आज के डेट में अगर देश हमारा पूरी दुनिया में अगर अपना डंका बजा रहा है तो माननीय नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में, और बिहार में जो भी विकास हुआ 2005 में जब माननीय मुख्यमंत्री जी एनडीए के साथ मिलकर जब बिहार का मुख्यमंत्री के पद पर बैठे थे तभी बिहार में विकास हुआ और आज भी हम लोग उसी विकास को पूरे बिहार में देख रहे हैं और मान रहे हैं।
आप हमेशा कहते थे कि nitish kumar RJD के साथ कंफर्टेबल नहीं है, तो क्या अंदाजा आपको लगता था, चूंकि आप भी उनके कैबिनेट में मंत्री रहे हैं, कहाँ परेशानी नजर आती थी?
देखिए, जो फ्री हैंड माननीय nitish kumar जी को एनडीए में BJP के साथ था, वो कहीं ना कहीं हम लोगों को जो देखने में लग रहा था RJD के साथ माननीय मुख्यमंत्री जी उतना कंफर्ट और या उतना फ्री हैंड नजर नहीं आ रहा।
nitish kumar अगर एक बार फिर से वापसी कर रहे हैं तो ये क्या लगता है रिश्ता स्थायी होगा? चूंकि बहुत बार बार पलटते हैं, तो इस बार लगता है कि वो चीजें आगे कैसे कितने दिन तक चल पाएंगी?
नहीं, इस दफा लग रहा है कि मामला स्थायी होगा, क्योंकि आदमी जो पीछे की बातों से ही आदमी सीख लेता है और आगे बढ़ता है। उसको देखते हुए मुझे अपना व्यक्तित्व, अपना व्यक्तिगत लगता है कि इस दफा जो गठबंधन बनेगी वो अस्थायी बनेगी और बिहार और देश के हित के लिए बनेगी।
चलिए, इस बार रिश्ता स्थायी होगा। nitish kumar अगर BJP के साथ आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं उनका कंफर्ट लेवल जो है, पॉलिटिकल कंफर्ट लेवल, वो उसके लिए जिम्मेदार है। सहयोगी कैमरा पर्सन नदीम आलम के साथ शशि भूषण, आज तक, पटना।